तो my dear student, आज के इस वीडियो में बात करेंगे BA 3rd semester के पॉलिटिकल साइंस यानी कि rajniti shastra के मोस्ट इम्पॉर्टेंट question answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की आने वाले दिनों में परीक्षा लगी है पॉलिटिकल साइंस यानी कि rajniti shastra की, तो उनको एक कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। उनको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि इस बार जो आपकी परीक्षा में प्रश्न आने वाले हैं वो कौन-कौन से हैं और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं वो इस बार भी आएंगे, तो उनकी जानकारी आपको मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि औपनिवेशिक भारत का क्या अर्थ है या फिर अर्थ क्या होता है। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन पिछले वर्ष के जो पेपर हो चुके हैं उनके हिसाब से आप लोगों के लिए तैयार किए हैं। कुछ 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 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमेशा रिपीट होते हैं, ठीक है, उनको इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है। और इस बार जो आपकी परीक्षा होने वाली है उसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आ सकते हैं, उन, उसके हिसाब से वीडियो तैयार की गई है। तो जानेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि औपनिवेशिक भारत, ठीक है, ध्यान सुनेंगे, औपनिवेशिक भारत का मतलब कि भारतीय उपमहाद्वीप का वह भूभाग, मतलब कि जो पृथ्वी है या ज़मीन है या फिर आप कह सकते हैं भू, ठीक है, पृथ्वी का वो हिस्सा जिस पर यूरोपीय साम्राज्य था, यानी कि यूरोप देश का साम्राज्य था, उनका शासन था, ठीक है, उस भाग को हम लोग कहेंगे औपनिवेशिक भारत, ठीक है। उसके बाद, अ, अगला पॉइंट इसी में लिखेंगे कि 20 मई चौदह सौ अट्ठानबे को Vasco da Gama, Vasco da Gama एक, अ, बाहरी एक कर सक-, कहते हैं कि व्यवस-, व्यवसाय करने हमारे देश में आया था, बिजनेस करने आया था, ठीक, वास्को डिगामा जो कि एक पुर्तगाल का पुर्तगाली था, पुर्तगाल देश का पुर्तगाली था, ठीक है, Vasco da Gama. Vasco da Gama के कालीकट पहुंचने के साथ ही भारत के यूरोपीय उपनिवेशीकरण का ग्रहण आरंभ हो गया। भारत बहुत दिनों तक इंग्लैंड का उपनिवेश रहा है। उपनिवेश का मतलब आप लोग समझते हैं, चलिए उपनिवेश का मतलब समझ लीजिए। तो उपनिवेश का सिंपल सा अर्थ लाइव देख लीजिए, ठीक है। उपनिवेश उसे कहते हैं, ध्यान सुनेंगे, किसी राज्य के बाहर की उस दूरस्थ बस्ती को कहते हैं, मतलब किसी भी राज्य की दूर स्थित उस बस्ती को कहते हैं जहां पर उस राज्य की जनता निवास करती मतलब रहती है। किसी पूर्ण सम, सॉरी, किसी पूर्ण प्रभुसत्ता संपन्न राज्य के लोगों के अन्य देशों की सीमा में जाकर बसने के स्थान के लिए भी इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। यानी उपनिवेश का मतलब ये हो गया कि फिर राज्य के बाहर की उस दूरस्थ, यानी कि किसी भी राज्य के बाहर, यानी कि बाहर और दूर स्थित उस बस्ती को कहते हैं जहां पर जनता निवास करती है, तो इसी को कहेंगे उपनिवेश, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर कही गई कि भारत बहुत दिनों तक इंग्लैंड का उपनिवेश रहा, यानी कि बाहर, मतलब कि राज्य के बाहर, अ, दूर जो बस्ती थी उसमें निवास करते थे लोग, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे, बेसिक सा परिचय ऐसे लिखेंगे बस, ओके।
अगला प्रश्न है कि औपनिवेशिक क्या होता है, चलिए जानते हैं। तो औपनिवेशिक जब एक देश पर दूसरे देश के दबदबे से इस तरह के राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते हैं तो इस प्रक्रिया को औपनिवेशीकरण कहा जाता है। एक देश से दूसरे देश का जब दबदबा दबदबा बना रहता है या फिर उसके कंट्रोल में रहता है, फिर उसको डरता है, जैसे कि एक देश दूसरे देश से जब डरता है या फिर उसके दबदबे में रहता है, ठीक है, उसके जो नियम कानून है उसको फॉलो करता है, बिना चाहते हुए भी उस रूल को फॉलो करता है, तो दबदबा बना रहता है, ठीक, कंट्रोल रहता है। तो जब एक देश पर दूसरे देश का दबदबा रहता है या फिर दबदबे रहते हैं, तो इस तरह की जो राजनीतिक चीज़ें होती हैं, आर्थिक चीज़ें जो होती है, सामाजिक जो होती हैं, जो सांस्कृतिक होती हैं, तो इसमें चेंजेस आते रहते हैं, बदलाव आते रहते हैं, ठीक है। तो इस पूरी प्रक्रिया को उपनिवेशीकरण कहा जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा लिखेंगे, जब एक देश पर दूसरे देश का दबदबा रहता है तो उसमें समय समय पर राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव आते रहते हैं, तो इस प्रक्रिया को हम उपनिवेशीकरण कहते हैं, बस, ठीक है। इस तरह लिख देंगे, उत्तर पूरे नंबर मिल जाएंगे। एकदम साधारण भाषा में हमने प्रश्न भी आप लोगों के लिए प्रस्तुत किए हैं और उसका उत्तर भी तैयार किया ताकि आप अच्छे समझ सकें और दिमाग में आपके बस जाए। अगला प्रश्न है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश कैसे बनता है, तो चलिए जानते हैं। और आप सभी की जानकारी भी होगी, नहीं जानकारी है तो सुन लीजिए। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भी है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये भी पॉइंट आप कहीं पर भी लिख सकते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि भारत 15 अगस्त 1947 को एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया, लेकिन 26 जनवरी 1950 को संविधान को अपनाने के साथ इसने खुद को एक संप्रभु, लोकतांत्रिक और गणतंत्र राज्य घोषित किया। भाई हमारा देश जो पूरी तरह स्वतंत्र उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गया, लेकिन संविधान 1950 में लागू हुआ और जब ये संविधान लागू हुआ और इसको अपनाने के साथ साथ इसमें कुछ चीज़ें इंक्लूड की गई हैं, जैसे कि संप्रभु कहा जाएगा, अपने देश को संप्रभु कहा जाएगा, लोकतांत्रिक देश कहा जाएगा, गणतंत्र देश कहा जाएगा, या फिर गणतंत्र राज्य घोषित किया अपने आप को। इक्कीस तोपों की सलामी और डॉक्टर द्वारा, यानी कि कौन डॉक्टर बताइए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा भारतीय ठीक है, राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। ओके, तो इस प्रकार लिखेंगे भारत एक लोकतांत्रिक देश ऐसे ही बना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, भारत में लोकतंत्र से क्या मतलब है, तो ध्यान से सुनेंगे। लोकतंत्र सरकार की एक प्रणाली होती है या फिर एक सिस्टम होता है जो नागरिकों को यानी कि आम जनता को वोट देने और मतदाताओं को अपनी पसंद की विधायिका का चुनाव करने की अनुमति देता है, ठीक है। मतलब कि जो जब जब इलेक्शन होता है, चुनाव होते हैं, तो उसमें कोई भी नागरिक जो है वो अपने पसंदानुसार या फिर अपने हित के अनुसार वो किसी भी ए, किसी भी पार्टी को या फिर किसी भी नेता को आ, मत देकर यानी कि वोट देकर, ठीक है, उसको विजयी बनाता है। तो वही बात यहाँ पर कही गई है कि लोकतंत्र सरकार का एक सिस्टम यानी कि प्रणाली है जो नागरिकों को यानी कि आम जनता को वोट देने और मतदाताओं को अपनी पसंद की विधायिका का चुन, चुनाव करने की अनुमति देती है। कौन? कौन? लोकतंत्र। लोकतंत्र ही आपको ये देता है कि आप भाई किसी भी पार्टी को, किसी भी नेता को आप आसानी से अपने इच्छा अनुसार वोट कर सकते हैं। तो ये अनुमति लोकतंत्र ही देता है, ठीक है। आप फ्री हैं, किसी को भी वोट दे सकते हैं। इसके तीन मुख्य अंग हैं। पहला है, लोकतंत्र के तीन प्रमुख अंग हैं। पहला है कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, ठीक है। भारत में अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और वर्तमान में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। तो इस प्रकार आप लिखेंगे भारत में लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है, फिर क्या मतलब है, ठीक है। अगला प्रश्न ऐसा आ सकता है आपकी परीक्षा में कि भारत में राजनीतिक लोकतंत्र क्या है, तो उत्तर लिखेंगे लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र। लोकतंत्र या प्रजातंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है, ऐसा सिस्टम है जिसके अंतर्गत जनता अपनी स्वेच्छा से निर्वाचन में आए हुए किसी भी उम्मीदवार को यानी किसी भी कैंडिडेट को मत यानी वोट देकर अपना प्रतिनिधि या फिर अपना जो प्रतिनिधि चुन सकती है, ठीक है, और उसे विधायिका का सदस्य बना सकते हैं। लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक प्लस तंत्र, जिसमें लोक का अर्थ है जनता और तंत्र का अर्थ है शासन, यानी कि जनता का शासन, ठीक है। तो सिंपल सा मतलब ऐसे लिखेंगे, सिंपल सा अर्थ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लोकतंत्र या प्रजातंत्र एक ऐसा प्रणाली है या फिर एक ऐसी शासन प्रणाली है, सिस्टम है, जिसके अंतर्गत जो जनता होती है वो अपने अनुसार जब इलेक्शन होता है, निर्वाचन होता है, तो उसमें आए हुए यानी कि खड़े हुए बहुत सारे जो पार्टी के उम्मीदवार होते हैं, ठीक है, उनको अपने स्वेच्छानुसार वोट देकर उनको विजयी बना सकती है, ठीक है, और उसे विधायिका का सदस्य भी बना सकती है, ठीक है। इस प्रकार लिख देंगे। उसके बाद लिख देंगे कि लोकतंत्र जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक प्लस तंत्र, जिसमें लोक का अर्थ होता है क्या, जनता, और तंत्र का मतलब होता है शासन, ठीक है, तो यानी कि जनता का शासन, ऐसे लिख देंगे बिल्कुल सिंपल भाषा में। अगला कि सामाजिक लो, लोकतंत्र क्या होता है, तो ध्यान से सुन लीजिए, ध्यान सुनेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न ये भी है। उत्तर लिखेंगे कि सामाजिक लोकतंत्र एक ऐसा प्रणाली है, ऐसा सिस्टम है जो व्यक्ति के अधिकारों और स्वतंत्रता का संरक्षण करती है। इस प्रणाली में लोगों के विकास और प्रगति के लिए अधिकारों की रक्षा की जाती है कि लोगों का विकास हो सके, उनका प्रगति हो सके, उन्नत कर सकें। सामाजिक लोकतंत्र में समानता, न्याय और स्वतंत्रता का संरक्षण किया गया है। सामाजिक लोकतंत्र में समानता मतलब एक जैसा व्यवहार, एक जैसा न्याय, एक जैसा स्वतंत्रता दी गई है, ठीक है।
इस प्रणाली में व्यक्ति अपने अधिकारों के लिए संघर्ष कर सकते हैं, समानता, न्याय और स्वतंत्रता की रक्षा कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कि सामाजिक जो लोकतंत्र प्रणाली है इसके अंतर्गत व्यक्ति जो है अपने अधिकारों, जो अधिकार हैं उसके, वो अपने अधिकार के अनुसार कुछ भी कर सकता है, अपने अधिकार के लिए लड़ सकता है, ठीक है, अपने अधिकार मांग सकता है, ठीक है, वो कहीं पर जा सकता है, उसके लिए संघर्ष कर सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे सिंपल सा परिचय सामाजिक लोकतंत्र के बारे में। अगला कि भारत में आर्थिक लोकतंत्र क्या है, भैया तीनों जान लीजिए, राजनीतिक लोकतंत्र, सामाजिक लोकतंत्र और आर्थिक लोकतंत्र। तो तीसरा जानिए, आर्थिक लोकतंत्र यह है, आर्थिक लोकतंत्र लिखेंगे कि एक सामाजिक आर्थिक लो आर्थिक लोकतंत्र एक सामाजिक आर्थिक दर्शन है जो कॉरपोरेट प्रबंधकों और कॉरपोरेट शेयरधारकों से निर्णय लेने की शक्ति को सार्वजनिक हितधारकों के बड़े समूह में स्थानांतरित करने का प्रस्ताव करता है, जिसमें श्रमिक, ग्राहक, आपूर्तिकर्ता, पड़ोसी और व्यापक जनता शामिल है, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि आज़ादी के बाद भारत में कौन सी व्यवस्था अपनाई गई, ऐसा प्रश्न आ सकता है। तो उत्तर लिखेंगे, स्वतंत्रता के बाद या फिर स्वतंत्रता के पश्चात भारत ने लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया। भारत में संसदीय एवं संघीय लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया, जिसके अंतर्गत भारत में शासन व्यवस्था का विभाजन कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका के अंतर्गत किया गया। इन तीनों ही लोकतंत्र के प्रमुख स्तंभ माने गए हैं। कौन-कौन? कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका। क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि लोकतंत्र के प्रमुख स्तंभ बताइए या फिर तीन स्तंभ बताइए, तो वहाँ पर ये लिखेंगे कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, ये तीन प्रमुख स्तंभ या फिर आप कह सकते हैं अंग हैं। एक लाइन में आंसर लिखेंगे इस प्रश्न का कि भारत में ने लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया है, ठीक है। भारत में संसदीय संघीय लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को अपनाया गया है, ध्यान रखेंगे, इस प्रकार उत्तर लिखेंगे, ओके। और एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी ध्यान से सुन लीजिए, ये भी कई बार रिपीटेड है कि स्वतंत्रता के बाद, यानी कि जब हमारा देश स्वतंत्र हो गया, पूरी तरह आज़ाद हो गया, उसके बाद भारत में राजनीति यानी कि राजनीतिक क्षेत्र की स्थिति क्या थी। तो उत्तर लिखेंगे कि भारत के विभाजन की उपरेखा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 में दी गई थी। इससे दक्षिण एशिया में ब्रिटिश राज का विघटन हुआ और दो स्वतंत्र उपनिवेशों का निर्माण हुआ। भारत और पाकिस्तान राजनीतिक सीमाओं के परिवर्तन में विशेष रूप से ब्रिटिश भारत के दो प्रांतों बंगाल और पंजाब का विभाजन शामिल था। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक परिचय का, ठीक है। अगला है कि भारत की राजनीतिक व्यवस्था क्या है। तो भारत की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में लिखेंगे, भारत एक संघीय संसदीय लोकतांत्रिक गणतंत्र है, भारत एक द्वि राजतंत्र का अनुसरण करता है, अर्थात केंद्र में एक केंद्रीय सत्ता वाली सरकार होगी और परिधि में राज्य सरकार होगी। यानी कि मुखिया जो होगा देश का, यानी कि मुख्य जो सरकार होगी वो केंद्र की सरकार होगी। जैसे एग्जाम्पल के रूप में इस समय प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, ठीक है, केंद्र में। उसके बाद आप लिख सकते हैं कि सत्ता वाली सरकार होगी केंद्र में और परिधि में, यानी कि जो आ, किसी भी ए, देश के अलग-अलग राज्य हैं तो उस राज्यों में अलग-अलग सरकारें होंगी एक राज्य में मेन, जैसे कि इस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको आपकी परीक्षा में कुछ देखने को मिलेंगे, कुछ आ, कुछ ना कुछ आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प ज़रूर मिलेगी। कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपकी परीक्षा में इस वीडियो से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी करा रहे हैं और इसी तरह आप डेली क्लासेस ज्वाइन करिए, कुछ ना कुछ आपको जानकारी, कुछ ना कुछ आपको सीखने को ज़रूर मिलेगा और पूरी विधिवत तरीके से एग्जाम की तैयारी कराई जाएगी। अभी तो एग्जाम को टाइम है, लेकिन कोई बात नहीं, धीरे धीरे तैयारी ऐसे करते रहिए और हम आप लोग समस्त मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसका उत्तर एकदम आसान भाषा में सिंपल तरीके से प्रस्तुत करते रहेंगे। अगर आपको पूरी पूरी पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram व्हाट्सएप पर मैसेज करके इसको प्राप्त कर सकते हैं या फिर आप हमारी वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।